तो विश्व के दो ताकतवर नेता 25 जनवरी को गुलाबी नगरी जैपुर आएंगे प्रदान मंदुरी नरेंदर मूदी और फ्रांस के राष्टपती इम्मैनुएल मैंक्रो इस दिन जैपुर के प्रमुक परेचक स्थलू का भ्रहमड करेंगे दोनों नेता जैपुर में र जैपुर भ्रहमड पर रहेंगे मैक्रो के स्वागत के लिए प्रदान मंदुरी नरेंदर मूदी जैपुर आएंगे फ्रांसेजी राष्टपती मैंक्रो जैपुर में शाही भोज आमीर हवामहल और जंतरमंतर आधी परचनिस्थलों का विजिट करेंगे इधर प्रदान म बैठा खुई मैंक्रो और मोदी दोनों ही जैपुर एपोर्ट से खुले रत में सवार होकर गुलाबी नगरी का भ्रहमड करेंगे इस दौरान करीब 6 क्लोमिटर का रोड शो भी किया जाएगा फ्रांस के राश्रवदी इमैनुएल मैंक्रो शाही अंदाज का पूरा लुथ उठाएंगे इसके साथ ही रात्री भोज सिटी पैलिस में दिये जाने की योजना है स्वागत के लिए जैपरिय पोर्ट से लेकर सभी परचनिस्थलों पर अलग-अलग अंदाज में स्वागत करने का कारिक्रम बनाया जा रहा है कास बात ये है कि इस स्वागत सत्कार में राजिस्थानी कला संस्कृती की जल्कियां दिखाई देंगे बीजेपी प्रिदेश अद्याक्ष सीपी जोशीने कहा कि 25 जनवरी को देश के प्रधानमंध्री नरेंद्र मोदी राजिस्थान की वीरधरा पर आरहे हैं कि कुछ दिनों पहले ही प्रधानमंध्री नरेंद्र मोदी दो दिन तीन राथ यहां गुजार कर गये अब एक बार फिर राजस्तान को ये सवभाग्य मिल रहा है जोशी ने कहा कि मोधी के आने पर एक भव्य-स्वागत कारिक्रम होगा क्योंकि पिछली बार पिएम मोधी का दोरा सरकारी कारिक्रम होने की वजह से उनका स्वागत सतकार प्रदेश की जनता नहीं कर पाई थी लेकिन इस बार प्रियास करेंगे कि समय मिले और उनका दिव्य और भव्य स्वागत करें प्रदान मंत्री जी राजस्तान की दीड़ धरा पर आ रहे हैं और हम सब लोगों का सोवाग्य है कि आदरनी प्रदान मंत्री जी अभी कुछ दिनों पहले ही तीन दिन और दो रातरी यहां गुजार कर गए कि पूरे राजस्तान का और हम सब लोगों का सवागी और फिर से हम सब लोगों को देश रही दुनिया के लोगपरी नेता आजनी मोधी जी का स्वागत और अभिननन करने का आउसर मिलेगा 25 अब इसका जल्दी एक प्रोग्राम आपको देंगे और मैं सोचता हूँ एक भवी स्वागत कारकम चुकि बीच में एक सरकारी कारकम होने की वज़े से पहले जब आए थे तो हम सब लोगों को राजस्तान के लोगों को जीले के लोगों को यह आउसर नहीं मिल पाया लेकिन हम प्रियास करेंगे कि वहां से समय मिले तो 25 तारी को आलनी प्रधान मत्री जी का दीवे और भवी स्वागित करने का हम सब लोगो आसा को देखें देश के जन्ता ने मोदी जी के उपर अटूट विश्वास किया है और विश्वास पर आलनी मोदी जी खरा उतरे है